Hello friends, welcome to Maya trading academy. Friends, आज के वीडियो में हम लोग Biocon share की एनालिसिस करेंगे और इसके लेवल को देखेंगे कि क्या अभी बाई करने का या सेल करने का सिनेरियो बन रहा है और Biocon का क्या टारगेट हो सकता है अगर आप पहले से ख़रीद कर रखे हैं या आप अगर अभी एंट्री करना चाहते हैं तो क्या लेवल हो सकते हैं इसके एंट्री का। थोड़ा सा ऑप्शन चेन को भी देखेंगे कि ऑप्शन चेन के बेसिस पे हम इसको एनालाइज करेंगे कि आखिर Biocon में सेलर कहाँ पे बैठे हैं और बायर कहाँ पे बैठे हैं। तो फ्रेंड्स, आप वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलते हैं हम लोग Biocon के चार्ट पे। Okay friends, this is the chart of Biocon for daily time frame. आप देखेंगे फ्रेंड्स कि Biocon में एक बहुत ही अच्छी रैली आई है और इस रैली की जब स्टार्टिंग हुई थी फ्रेंड्स तो मैंने उसी टाइम लाइव मार्केट में एक वीडियो बनाया था नियरली फाइव डेज एगो। और जब Biocon इस प्राइस पे ट्रेड कर रहा था और एक अच्छी पैटर्न डब्लू पैटर्न बनाया हुआ था तो हमने इसको लेकर के एक वीडियो बनाया और मैंने बात किया था कि फ्रेंड्स 410 ये उस टाइम चल रहा था 387 के लेवल पे मैंने बाई किया था इसमें। और जब मैं वीडियो बना रहा था 390 के आसपास प्राइस ट्रेड कर रहा था, तो उस टाइम मैंने इसको एक लेवल दिया कि ये 410 का जो टारगेट है फ्रेंड्स इसमें ईजिली पॉसिबल हो सकता है और इसके आगे का टारगेट हम लोग अभी देख लेंगे। अब सिंस ये स्टॉक में एक अच्छी रैली आई हुई है, 410 के आसपास थोड़ी सेलिंग आई थी और वहाँ से स्टॉक अपने आप को फिर से सस्टेन किया और ये 415 के लेवल पे जा कर के खड़ा हुआ है। अब हमें देखना यहाँ पे ये है कि आपको क्या करनी चाहिए, आइदर प्रॉफिट बुक करना चाहिए या वेट करना चाहिए। फ्रेंड्स, आप देखेंगे थोड़ा सा हिस्ट्री को चेक करते हैं कि जब भी स्टॉक रेजिस्टेंस पे गया है तो इसमें किस टाइप का बिहेव हुआ है। तो इससे पहले वाले आप रेजिस्टेंस को देखिए फ्रेंड्स, इस लेवल को, यहाँ पे जो रेड कैंडल बनाया है उसकी साइज को देखिए, ये साइज में बहुत बड़ा रेड कैंडल बना हुआ है। आप देखेंगे ये वाली जो रेड कैंडल है फ्रेंड्स बहुत ही बड़ी है, लेकिन यहाँ पे जो रेड कैंडल बनाया है फ्रेंड्स वो स्मॉल साइज का है। मतलब ये है कि सेलर फ्रेंड्स यहाँ पे कम है। क्यों? रीज़न क्या है, क्यों लोग सेल नहीं कर रहा है या मार्केट के पार्टिसिपेंट जो हैं वो क्यों सेल नहीं कर रहे हैं। आप यहाँ पे वॉल्यूम फ्रेंड्स देखो, बहुत ही लो वॉल्यूम है, लेकिन इस लेवल पे जब गया था प्राइस तो यहाँ का वॉल्यूम हाई था और कैंडल भी बड़ी थी। अब आप देखोगे एक पॉइंट और बैक जाते हैं, यहाँ पे देखो जब रेजिस्टेंस पे गया था 420 के लेवल पे कितनी बड़ी कैंडल में सेलिंग आई थी। इसके पहले हालांकि दो डोजी कैंडल बनाया था, यहाँ पे देखो कितनी बड़ी कैंडल में सेलिंग आई है। तो फ्रेंड्स ये रेजिस्टेंस को जब टच किया है 420 का तो इसमें सेलिंग आई थी, इसीलिए मैं बोला था कि 420 के लेवल पे डिसीजन होना है कि इस स्टॉक में क्या होगा। सिंस यहाँ पे आप देखोगे ये 200 डे का मूविंग एवरेज है, इसको भी एक रेजिस्टेंस की तरह ये ले रहा है और इसको रेजिस्टेंस फेस कर रहा है। और जब से इसने 200 मूविंग एवरेज को डाउन साइड में ब्रेक किया है, ये अप साइड अभी तक नहीं निकला है friends on daily time frame. तो आपको क्या करना है, इसमें थोड़ा सा पैसेंस बना के रखनी है। और सिंस यहाँ पे जो बायर है, आप देखेंगे, थोड़ा सा इसको जूम में कर लेता हूँ, ये बायर को आप देखिए, इस ग्रीन कैंडल को, ये एक बड़ी कैंडल है और यहाँ पे स्ट्रॉन्ग बायर की एंट्री है, लेकिन यहाँ पे जो सेलर है वो थोड़ा वीक है। अगर स्टॉक यहाँ पे सस्टेन कर रहा है तो यहाँ पे दो पॉसिबिलिटी बनेगी friends, either it will be the phase of consolidation और डिस्ट्रीब्यूशन। ये आपका कैसे पता चलेगा कि कब कंसोलिडेट हुआ या डिस्ट्रीब्यूट हुआ? यहाँ पे अगर कुछ चार्ट पैटर्न बनाता है उस टाइप का तो हम इसको देख सकते हैं। और अगर ये डाउन साइड ब्रेक करने की कोशिश करता है 413 के लेवल को, 413 के लेवल को डाउन साइड ब्रेक करने की कोशिश करता है, तो मे बी ये 410 जो है फ्रेंड्स, इसके लिए एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, तो 410 को सस्टेन कर सकता है। अब इसको थोड़ा सा हम वीकली टाइम फ्रेम पे लगा कर देखते हैं कि इस स्टॉक में अगर आपका थोड़ा सा व्यू लॉन्ग टर्म का है तो आप इसमें क्या कर सकते हैं। अगर फ्रेंड्स थोड़ा सा आप ज़्यादा दिन तक होल्ड करना चाह रहे हैं तो आप ये कैंडल को देखिए, ये वीकली टाइम फ्रेम का कैंडल है, कितनी बड़ी ब्रेकआउट है इस लेवल से। ये 390 के आसपास का जो लेवल है वहाँ से एक बड़ी ब्रेकआउट आई है। अगर आपने पहले से इसको बाई करके रखा है या मैंने जो सजेशन दिया था वीडियो में उसके अनुसार बाई किए हैं, तो आप थोड़ा सा इसमें वेट कीजिए और ये जस्ट कुछ ही दिनों में 475 और 450 का लेवल ये टच करने वाला है, क्योंकि बाकी फार्मा सेक्टर में बहुत ही अच्छी ग्रोथ आई है लेकिन Biocon में नहीं आई हुई है। Biocon अभी भी अपने सपोर्ट लेवल को टच किए हुए हैं। तो आप इसमें अगर आपका थोड़ा सा व्यू लॉन्ग टर्म है और इवन आप स्विंग ट्रेडिंग करते हैं, मंथ टू मंथ तक आप रख सकते हैं स्टॉक को होल्ड करके, तो आप रखिए फ्रेंड्स। ये जो स्ट्रॉन्ग कैंडल है एक 450 के level, that will be the biggest strong. तो ये जो फ्रेंड्स 450 के लेवल पे एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस की तरह ये वर्क करेगा, क्योंकि ये जो कैंडल है फ्रेंड्स ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग सेलर है यहाँ पे। तो ये 450 के लेवल पे अगर आप स्विंग ट्रेडिंग करते हैं तो ज़रूर अपने स्टॉक को निकाल लें और प्रॉफिट बुक कर लें। अभी फ्रेंड्स ये है कि अगर आप मंथ टू मंथ के लिए रखना चाह रहे हैं तो आप इसको ज़रूर रखिए, ये एक अच्छी मूव है और एक अच्छी प्रॉफिट आपको देगा। और अगर आपका स्विंग ट्रेड है और टेन टू फिफ्टीन डेज़ का आपका होरिजन है, देन आप इससे कुछ क्वांटिटी को अपने बुक कर सकते हैं, प्रॉफिट को कुछ निकाल सकते हैं अभी जिस लेवल पे ये खड़ा है। और अगर आप थोड़ा सा रिस्क एपेटाइट है तो आप इसमें थोड़ा वेट कर सकते हैं। अगर हम इसके एनालिसिस वन आवर के टाइम फ्रेम पे कर लें तो ये आप देखेंगे कि लास्ट आवर में फ्रेंड्स इसमें थोड़ी सेलिंग देखने को मिली हुई है और ये यहाँ से जब एक सेलिंग आई तो मैंने थोड़ा सा अपना क्वांटिटी को निकाला। रीज़न ये था कि एक अच्छा सेलर आया था यहाँ पे, लेकिन मार्केट में अगेन बाइंग हुई और ये इसके प्राइस को फिर इनिशियल जो यहाँ पे ओपन था, ओपन के साथ ही इसमें फ्रंट सेलिंग आई थी, लेकिन उस को ये ब्रेक किया हाई को और फिर अगेन सेलिंग आई है। आपको वेट करना है। ये देख रहे हो फ्रेंड्स, यहाँ पे ये सपोर्ट ले रहा है, आपको थोड़ा सा जूम करके दिखाता हूँ। ये आप देखेंगे फोर फिफ्टीन और फोर्टीन के लेवल पे ये जो लेवल है यहाँ पे सपोर्ट ले रहा है। अगर इसको ये ब्रेक करता है डाउन साइड में तो थोड़ा प्रोबेबिलिटी है कि फोर टेन तक ये आ सकता है। Four ten will be the major support for the stock. तो आप इसमें थोड़ा वेट कर सकते हैं कि यहाँ पे आखिर हो क्या रहा है रेजिस्टेंस के पास, क्योंकि यहाँ से ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन की संभावनाएँ दोनों रहती हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब अगर हम अब थोड़ा सा देख लेते हैं ऑप्शन चेन को। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन चेन में आप देखेंगे कि हम लोग कॉल साइड की बात करेंगे, क्योंकि हम लोग बुलिश हैं तो हम ये सोचेंगे कि कहाँ पे सेलर खड़े हैं, कहाँ पे इसका मेजर रेजिस्टेंस है। तो आप देखेंगे मैंने पहले भी बात किया था कि फोर ट्वेंटी एल अब best hurdle to cross it, और ये इसके लिए बड़ा रेजिस्टेंस है। चूँकि आप देख रहे हैं 1243 कॉन्ट्रैक्ट इस पे लगे हुए हैं 420 के लेवल पे, जो कि इधर कहीं भी नहीं है ऐसा। और नेक्स्ट जो एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस की तरह वर्क करेगा वो है 430 का जो लेवल है। तो अब आप देखेंगे फ्रेंड्स, एक और चीज़ आपको मैं दिखाता हूँ। आप यहाँ पे देखिए, ये 410 के लेवल पे, 410 का लेवल है जो फ्रेंड्स 371 कॉन्ट्रैक्ट है, जिसमें 125 कॉन्ट्रैक्ट जो है वो अपने पोजीशन को काटे हुए हैं। मतलब लोग ये सोच रहे हैं कि 410, 410 का जो लेवल है वो ब्रेक नहीं होगा इस स्टॉक के लिए, वहाँ पे सपोर्ट ले सकता है। अगर आप पुट साइड भी देखेंगे तो आपको समझ में ये चीज़ें आ जाएगी आसानी से। आप पुट साइड देखेंगे तो फ्रेंड्स 410 का जो लेवल है उस पर एक अच्छी पुट सेलिंग है। मतलब पुट सेलर ये सोच रहे हैं कि 410 is a strong support for the stock और ये इसके ऊपर रहना चाहिए, इसीलिए वो पुट सेल करते हैं। तो आप इसमें बने रहिए, 410 का आप लेवल तक वेट कर सकते हैं और आप अपनी प्रॉफिट को चाहे तो बुक कर सकते हैं। It's totally depend upon you, क्योंकि मार्केट में फ्रेंड्स प्रॉफिट भले ही थोड़ी कम हो लेकिन आपको लॉस नहीं होनी चाहिए और आपकी कैपिटल सेव होनी चाहिए। तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही friends, thank you for watching.